दोस्तों, एक समय था जब भारत की तरफ से कोई भी हथियारों का डेवलपमेंट होता था तो सबसे अधिक चिढ़ पाकिस्तान के अंदर होता था। पाकिस्तानी मीडिया में इसके ऊपर तुरंत ही चर्चा शुरू हो जाता था और पाकिस्तानी मीडिया एक तरीके से उस हथियार को लेके इस तरीके से चर्चा करता था कि उस हथियार का कोई ताकत ही ना हो। और दोस्तों, अब इस तरीके का चिढ़ का शिकार या फिर कह तो तिलमिलाहट का शिकार चाइना है। दोस्तों, लगातार बीते कुछ महीनों में चाइना के द्वारा भारत के द्वारा डेवलप किया हुआ हथियारों को लेकर मीडिया में भयंकर तरीके से चर्चा हो रहा है। चाहे वो भारत के लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर हो, तेजस एयरक्राफ्ट हो, एएमसीए प्रोग्राम हो या फिर अब भारत के बेड़े में शामिल होने वाले पहला indigenous aircraft carrier INS Vikrant. Report में बताया जा रहा है कि चाइनीज मीडिया में भयंकर तरीके से INS Vikrant को लेकर चर्चा हो रहा है और एक तरीके से चाइनीज मीडिया अपने रिपोर्टों के द्वारा अपने पब्लिक को ये जताने का प्रयास कर रहा है कि भारत के INS Vikrant के पास उतना ताकत नहीं है कि वो चाइना को रोक सके। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि चाइना भारत के INS Vikrant को लेकर क्यों तिलमिलाया हुआ है और चाइनीज मीडिया के अंदर भारत के INS Vikrant को लेकर क्या चर्चा हो रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, पहला indigenous aircraft carrier INS Vikrant को Indian Navy में शामिल करने का दिन जितना करीब आते जा रहा है, इस aircraft carrier को लेकर चाइनीज मीडिया में प्रोपेगेंडा भी उतना तेज होते जा रहा है। हाल ही में दोस्तों, चाइनीज मीडिया में इस aircraft carrier को लेकर भयंकर प्रोपेगेंडा किया गया और चाइनीज मीडिया के प्रोपेगेंडा के मुताबिक भारत के स्वदेशी aircraft carrier को एक तरीके से सर्विंग विद सिकनेस या फिर कहे तो कमजोरी के साथ सर्विस में शामिल करना दर्शाया गया। बेसिकली दोस्तों, चाइना के मीडिया में INS Vikrant का चर्चा कुछ और नहीं बल्कि ये दर्शाता है कि चाइना भारत के इस aircraft carrier को लेकर कितना अधिक तिलमिलाया हुआ है और चाइना के मन में अभी से ही इस aircraft carrier का डर क्यों बैठा हुआ है। दोस्तों, चाइना इस aircraft carrier से क्यों डरता है और किस तरीके से चाइना को इस aircraft carrier के द्वारा भारत काउंटर कर सकेगा, उसके बारे में जानने से पहले थोड़ा चलिए जानते हैं कि चाइनीज मीडिया में असल में INS Vikrant को लेकर क्या चर्चा हुआ। बेसिकली दोस्तों, सबसे पहले चाइनीज मीडिया की तरफ से इस aircraft carrier को बनाने को लेकर और aircraft carrier को Indian Navy में शामिल करने को लेकर रिपोर्ट जारी किया गया। चाइनीज मीडिया की तरफ से भारत के मीडिया को कोट करते हुए बताया गया है कि भारत का पहला domestically build aircraft carrier INS Vikrant, जो कि India के Indian Navy Design Bureau के तरफ से डिजाइन किया गया है, तो वहीं पे इसका कंस्ट्रक्शन का काम Cochin Shipyard लिमिटेड में हुआ है और रिसेंटली इसे Indian Navy में डिलीवर किया गया है। और Indian media को कोट करते हुए बताया गया है कि पचहत्तरवां independence डे के सेलिब्रेशन के दरमियान इसे Indian Navy में शामिल किया जाना था। हालांकि ये नहीं हुआ और उनका कहना है कि इसे आने वाले कुछ दिनों के अंदर संभावित अगस्त महीने के अंत में ही नेवी में शामिल किया जाए। हालांकि दोस्तों, इसके अलावा चाइनीज मीडिया का यह भी कहना है कि जो INS Vikrant aircraft carrier है ये फिलहाल इनकम्प्लीट combat platform है। उनका कहना है कि इसे इस महीने के अंत में Indian Navy में शामिल करने के बावजूद इसे संपूर्ण कॉम्बैट कैपेबिलिटी में तब-, तब्दील करने के लिए India को कम से कम 18 से 20 महीने तक और इंतजार करना पड़ेगा। और इसी बात का हवाला देते हुए चाइनीज मीडिया का कहना है कि इस टाइम पीरियड के दरमियान INS Vikrant service में डिफेक्टिव रहेगा। दोस्तों, Indian media को कोट करते हुए चाइनीज मीडिया में बताया गया है कि ये जो aircraft carrier INS Vikrant है इसका वजन करीबन 40,000 टन है और उसका लंबाई करीब करीब 262 मीटर है, चौड़ाई 60 मीटर है और यह मैक्सिमम 28 नॉट्स के रफ्तार में आगे बढ़ सकता है। aircraft carrier में करीबन 76% कंपोनेंटों को इंडिजिनियसली बनाया गया है और कॉम्बैट कैपेबिलिटी को लेकर चाइनीज़ मीडिया का कहना है कि ये जो aircraft carrier है टिपिकल रशियन एयरक्राफ्ट कैरियरों के ski-jump take-off और अरेस्टेड लैंडिंग टेक्निक को फॉलो किया है। हालाँकि चाइनीज़ मीडिया का कहना है कि ये जो aircraft carrier है, ये 40 अलग अलग टाइप के एयरक्राफ्टों को कैरी कर सकता है, जिनमें MiG 29 carrier based fighter aircraft से शुरू करके Ka-31 early warning helicopter, US made M S sixty utility helicopter और India के एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर शामिल है। चाइनीज़ मीडिया की तरफ़ से यह भी बताया गया है कि India के द्वारा इस aircraft carrier को निर्माण करने के बाद छठा ऐसा देश बना गया जो इतने बड़े आकार के या फिर कहते तो मध्यम वर्ग के aircraft carrier को निर्माण कर सकता है, जिनमें United State, Russia, United Kingdom, France, China जैसे देश के बाद भारत का नाम आता है। हालाँकि दोस्तों, चाइना की तरफ़ से बताया जा रहा है कि ये जो India के aircraft carrier है, ये फ़िलहाल कॉम्बैट कैपेबिलिटी और वज़न दोनों के मामले में ही पीछे है। उनका कहना है कि ये केवल मात्र जापान के जो इजुमो क्लास के aircraft carrier है, जिसे जापान की तरफ़ से एक हेलीकॉप्टर कैरियर के रूप में पहले बनाया गया था और अब aircraft carrier के रूप में परिवर्तित किया जा रहा है, उससे ही थोड़ा आगे है। इवन इसके अलावा चाइना की तरफ़ से इसके जो कॉम्बैट एयरक्राफ्टों को कैरी करने का क्षमता है, उसे लेकर भी क्रिटिसाइज किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि ये उतना अधिक नहीं है। हालाँकि चाइनीज़ मीडिया का यह भी कहना है कि भारत की तरफ़ से इसे लेकर क्लेम किया जा रहा है कि ये भारत के क्षमता को डुअल aircraft carrier के क्षमता तक लाएगा और उसके बाद इंडियन ओशन के अंदर India के जो ताकत है उसे थोड़ा मज़बूत करेगा। हालाँकि दोस्तों, चाइना की तरफ़ से एटलीस्ट ये एक्नॉलेज किया गया है कि भारत की तरफ़ से डोमेस्टिकली इस aircraft carrier को डिज़ाइन करके एक बहुत बड़ा अचीवमेंट हासिल किया गया है, लेकिन इसे भी क्रिटिसाइज करते हुए चाइना का कहना यह है कि ये जो aircraft carrier है, ये कॉम्बैट कैपेबिलिटी के मामले में पीछे है और aircraft carrier के डेवलपमेंट से शुरू करके aircraft carrier को डिप्लॉय करने तक भारत को कई तरीके के मुश्किलों का सामना करना पड़ा और कई बार ये मुश्किल काफ़ी ज़्यादा भी था। इसके अलावा दोस्तों, चाइना की तरफ़ से aircraft carrier को बनाने के लिए जो भारत का समय लगा, उसे भी क्रिटिसाइज किया गया और बताया गया कि इसके प्लानिंग से शुरू करके इसके कंस्ट्रक्शन और उसके बाद इसे उतारने के लिए भारत को 20 साल का इंतज़ार करना पड़ा और इसके साथ साथ ये इतिहास में एक ऐसा aircraft carrier या फिर जहाज़ के रूप में दर्ज हो गया जो इतने लंबे समय तक बनने के लिए लगा। चाइना के द्वारा बताया गया कि aircraft carrier के ट्रायल के दरमियान जब हाई स्पीड ट्रायल हो रहा था तो aircraft carrier सामने की तरफ़ झुक रहा था और पीछे की तरफ़ झुक रहा था, जिसे डिज़ाइन फ्लॉज के रूप में चाइना की तरफ़ से दर्शाया जा रहा है और बताया जा रहा है कि ये aircraft carrier के डिज़ाइन का एक बहुत बड़ा गलती है। हालाँकि दोस्तों, इसे लेकर चाइना का ये कहना है कि ये खाली aircraft carrier के परफॉर्मेंस को ही असर नहीं डालेगा, बल्कि aircraft carrier के ऊपर एयरक्राफ्टों को लैंड कराने में और एयरक्राफ्टों को टेक ऑफ़ कराने में भी इससे मुश्किल होगा। चाइना की तरफ़ से ये भी बताया जा रहा है कि aircraft carrier में कई तरीके के महत्वपूर्ण कंपोनेंटों को अब तक नहीं लगाया गया है, जिनमें की aircraft carrier के रडार है और कई सारे फॉरेन इक्विपमेंट है और चाइना का यह भी कहना है कि aircraft carrier में अब तक अरेस्टिंग वायर को नहीं लगाया गया। चाइनीज़ मीडिया के द्वारा बताया जा रहा है कि कैरियर में Israeli E L M two two four eight active phased array radar का इस्तेमाल किया जाएगा। चाइनीज़ मीडिया की तरफ़ से एक फ़ोटो को दिखाते हुए बताया गया है कि हाल ही में इसे जब Indian Navy के हवाले किया गया, तब जिन फ़ोटो को जारी किया गया था, उससे पता चल रहा है कि aircraft carrier के ऊपर अब तक रडार नहीं लगाया गया है। चाइनीज़ मीडिया का दावा है कि aircraft carrier के ऊपर लैंडिंग इक्विपमेंट को नहीं लगाया गया है, जिस वजह से ट्रायल के दरमियान aircraft carrier के ऊपर केवल मात्र हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल किया गया है और जो मिग ट्वेंटी एयरक्राफ्ट को इसके ऊपर तैनात किया गया था, बेसिकली उसके द्वारा किसी भी तरीके का टेक ऑफ़ या लैंडिंग को अंजाम नहीं दिया गया, जो इसके सी ट्रायल को एक तरीके से समाप्त नहीं करता है। हालाँकि इसे लेकर चाइना का ये कहना है कि अभी तक इसमें अरेस्टिंग वायर को लगाने के लिए छह महीना इंतज़ार करना पड़ेगा और उसके बाद कम से कम अठारह से बीस महीना तक लगेगा इसके ऊपर एयरक्राफ्टों के टेक ऑफ़ और लैंडिंग कराने के लिए, जिस दरमियान ये aircraft carrier एक ट्रांसपोर्ट शिप के जैसे ही काम करेगा और केवल मात्र हेलीकॉप्टरों को ही कैरी कर सकेगा। हालाँकि दोस्तों, चाइनीज़ मीडिया की तरफ़ से बताया जा रहा है कि इस aircraft carrier में 76 परसेंट तक इंडिजीनियस कंपोनेंटों का इस्तेमाल करने के बावजूद महत्वपूर्ण कंपोनेंटों को भारत के द्वारा अन्य देशों से हासिल किया गया है, जिनमें इसके ट्रांसमिशन सिस्टम और कुछ इंजनों के इक्विपमेंट जहाँ पे भारत की तरफ़ से अमेरिका और जर्मनी से हासिल किया गया है तो वहीं पे इसमें इस्तेमाल होने वाले रडार और सेंसर भारत के द्वारा इसराइल से हासिल किया गया। तो इन सभी बातों को उठाते हुए चाइना के द्वारा भारत के aircraft carrier को एक तरीके से क्रिटिसाइज करते हुए बताया जा रहा है कि इसके पास उतना ताकत नहीं है जितना चाइना के aircraft carrier के पास है। हालाँकि दोस्तों, अगर चाइना के क्षमता को देखा जाए तो इन सभी बातों को अगर चाइना के aircraft carrier के साथ जोड़ा जाता है तो सबसे पहले बात आता है कि aircraft carrier के ऊपर इस्तेमाल होने वाले स्की जंप केवल मात्र भारत के ही aircraft carrier पर नहीं है, बल्कि चाइना के पहले दो aircraft carrier में भी सोवियत जमाने के स्की जंप को ही अडॉप्ट किया गया है। दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो भारत के द्वारा अपना पहला aircraft carrier को ही स्वदेशी aircraft carrier के रूप में बनाया गया है, जबकि चाइना के द्वारा जो पहले दो aircraft carrier को बनाया गया है, यह कुछ और नहीं बल्कि सोवियत डिज़ाइन का aircraft carrier है और संपूर्ण रूप से ये सोवियत कुजनेत्सोव क्लास के ही aircraft carrier है। हालाँकि दोस्तों, लियोनिंग को अगर देखा जाए तो लियोनिंग तो हाफ़ रशिया में ही निर्माण हुआ था, जबकि शांगडोंग को उसी ही डिज़ाइन के बेस पे चाइना की तरफ़ से निर्माण किया गया। ऐसे में दोस्तों, अगर चाइना को डिज़ाइन ही करना नहीं पड़ा तो ऑब्वियसली कंस्ट्रक्शन में इतना समय लगने वाला था नहीं। दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो aircraft carrier के ऊपर इस्तेमाल होने वाले फाइटर एयरक्राफ्ट हो, हेलीकॉप्टर हो, इवन aircraft carrier के अन्य कंपोनेंट सभी चाइना की तरफ़ से कॉपी किया गया है। ऐसे में दोस्तों, कॉपी करने वाले लोगों को डेवलप करने का महत्व तो कहाँ से पता चलेगा? दोस्तों, चाइना की तरफ़ से aircraft carrier में जिन फाइटर एयरक्राफ्टों को तैनात किया गया है, मतलब जे फिफ्टीन एयरक्राफ्ट, दोस्तों असल में ये एयरक्राफ्ट सुखोई थर्टी थ्री एयरक्राफ्टों का ही कॉपी है। जबकि दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो इसके अलावा चाइना के द्वारा aircraft carrier के ऊपर जो जी एटीन हेलीकॉप्टरों को तैनात किया गया है, ये कुछ और नहीं बल्कि ये एस थ्री ट्वेंटी वन हेलीकॉप्टरों का ही एक कॉपी है। इसके अलावा aircraft carrier पे जो जी नाइनटीन हेलीकॉप्टरों को तैनात किया गया है, ये यूरोकॉप्टर A S three sixty five helicopter का ही एक कॉपी है। हालाँकि दोस्तों, पैंसठ हज़ार टन के लियोनिंग aircraft carrier के ऊपर भी केवल मात्र चालीस एयरक्राफ्टों को ही तैनात किया जा सकता है और वो भी एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टरों का मिश्रण। दूसरी तरफ़ अगर शांगडोंग को देखा जाए, इसमें तो उतने भी एयरक्राफ्टों को कैरी नहीं किया जा सकता है और रिपोर्ट के मुताबिक केवल मात्र छत्तीस एयरक्राफ्टों के सहारे ही ये aircraft carrier समुद्र में पहरा दे सकता है। हालाँकि अगर वज़न को देखा जाए तो ये भारत के aircraft carrier से करीबन बीस हज़ार टन अधिक भारी है, लेकिन एयरक्राफ्टों की संख्या लगभग सेम है। तो चाइना के अंदर भारत के ये aircraft carrier INS Vikrant को लेकर तिलमिलाहट होने के पीछे दो बड़े और महत्वपूर्ण रीजन है। सबसे पहला रीजन है कि इंडियन ओशन के अंदर भारत के पास दो aircraft carrier होगा तो चाइना के मकसद इंडियन ओशन के अंदर इतना आसानी से पूरा नहीं होगा। और दूसरा सबसे बड़ा डर यह है कि भारत इस aircraft carrier को बनाने के साथ साथ एयरक्राफ्ट कैरियरों को किस तरीके से बनाया जाता है उसे भी सीख चुका है और आने वाले समय में इस एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करके भारत और भी बड़े आकार के एयरक्राफ्ट कैरियरों को निर्माण कर सकेगा और उसके साथ साथ भारत के बेड़े में आवश्यकता पड़ने पर अधिक से अधिकतम एयरक्राफ्ट कैरियरों को भी शामिल किया जा सकेगा, जो इंडियन ओशन के अंदर भारत के डोमिनेंस को तो बढ़ाएगा ही, साथ में एयरक्राफ्टों की संख्या बढ़ने पर भारत के द्वारा इसका तैनाती इंडो पैसिफिक के अन्य क्षेत्रों में भी किया जा सकेगा, जो कि चाइना के जो ग्लोबल मंसूबे है या फिर कहे तो चाइना के जो ट्रेड रूट के ऊपर अपना दबदबा बढ़ाने का मंसूबा है, उसे आसानी से काउंटर कर सकेगा। और दोस्तों, इसी से ही चाइना एक तरीके से तिलमिलाया हुआ है और चाइना अपने पब्लिक को अपने इन रिपोर्टों के द्वारा एक तरीके से बेवकूफ़ बनाने का प्रयास भी कर रहा है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।